तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. आज की वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं Brock Lesnar एंड omos के बारे में। इनका मैच अभी तक रेसलमेनिया के लिए ऑफिशियली सेट नहीं हुआ है, लेकिन हो सकता है एंड सिर्फ एक कदम दूर है एंड सारी चीज़ें डिपेंड करती है brock lesnar के ऊपर। क्या Brock Lesnar Monday Night Raw के अंदर आके इनका चैलेंज एक्सेप्ट कर लेंगे या फिर करेंगे वो चैलेंज रिजेक्ट। इसको लेके कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। आप लोग वीडियो को देखना बिल्कुल एंड तक, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दे, फॉलो कर ले मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे, दोनों के लिंक आपको मिलेगी नीचे डिस्क्रिप्शन में। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी तक हम लोग को इतना मालूम है कि brock lesnar अभी रिसेंटली एलिमिनेशन चेंबर के अंदर बॉबी लैशली से हार के आए हैं डिस्क्वालिफिकेशन की वजह से, एंड अब जो है omos उनसे भिड़ना चाहते हैं। लैशली का मैच होगा ब्रे वायट से एंड omos ने चैलेंज दे दिया brock lesnar को। कल के रॉ के अंदर brock lesnar आने वाले हैं, मतलब वो आएंगे तो ज़रूर आएंगे एंड वो अपना डिसीजन बताने वाले हैं कि क्या वो चैलेंज एक्सेप्ट कर रहे हैं या फिर रिजेक्ट कर रहे हैं। अगर एक्सेप्ट करेंगे तो मैच रेसलमेनिया के लिए कंफर्म होगा, रिजेक्ट करेंगे तो कुछ और होगा एंड कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स होंगे, ठीक है। तो ऐसे में बता दूं आपको कि इसके दो पहलू हैं, दो तरह की अपडेट्स है, अब वो ध्यान से समझना होगा। डेव मेल्टजर जो है कहते हैं कि brock lesnar शायद चैलेंज रिजेक्ट भी कर सकते हैं, ध्यान से सुनना, मतलब यहाँ पे बताने वाली बात है। डेव मेल्टजर कहते हैं कि जो इंटरनेट पे देखा होगा ट्रिपल एच ने रिएक्शन या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू वालों ने कि इतना बेकार रिएक्शन आया, मतलब लोगों ने बहुत हेट किया, बहुत ज़्यादा हेट किया इस मैच को, तो लोगों ने इतना ज़्यादा बेकार रिएक्शन दिया है, तो हो सकता है कि इस एक हफ्ते के दौरान डब्ल्यू डब्ल्यू देख रही होगी कि फैंस का क्या रिएक्शन है लेसनर और omos पे, एंड उस हिसाब से ये लोग लेसनर के डिसीजन को लिवाएंगे। हो सकता है, मतलब अगर फैंस के रिएक्शन को इन लोगों ने देखा कि बहुत बेकार है तो हो सकता है लेसनर अब आके रिजेक्ट कर दें, लेकिन अगर फैंस का रिएक्शन अच्छा होता तो मे बी चैलेंज एक्सेप्ट होता। तो ये एक पहलू है कि हो सकता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू रिएक्शन देख के डिसीजन ले एंड लिसनर एक्सेप्ट या रिजेक्ट करे उसके अकॉर्डिंग। लेकिन एक दूसरी चीज़ ये भी है कि brock lesnar के पास क्रिएटिव कंट्रोल है कि वो अपने हिसाब से मैच लड़ सकते हैं। तो मेल्टजर कह रहे हैं कि हो सकता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू की यहाँ पे ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है ही नहीं, लेसनर क्या बोल रहा हूँ मैं, लेसनर ने खुद से ही डिमांड करी होगी इस मैच के लिए। brock lesnar खुद गए होंगे क्रिएटिव टीम के पास, ट्रिपल एच के पास, एंड बोले होंगे कि कोई omos से भिड़ नहीं रहा है तो मुझे भिड़ा दो, इस जायंट से मैं ही भिड़ूंगा। तो कह रहे हैं डेव मेल्टजर कि ये लेसनर का ही कॉल हो सकता है। तो अगर ये लेसनर का कॉल है तो देन कुछ भी हो जाए वो मैच को रिजेक्ट नहीं करेंगे, वो मैच लड़ेंगे। अब देखो सबको मालूम है कि लेसनर खुद को साबित करने में कभी पीछे नहीं हटते हैं, बहुत मैसिव मैचेस उन्होंने दिए हैं, बिग शो जैसे सुपरस्टार्स के अगेंस्ट वो लड़ चुके हैं, लेकिन स्टिल बिग शो और omos के बीच में बहुत अंतर है, कैरिश्मा में डिफरेंस है। तो ऐसे में brock lesnar ने अगर खुद से मैच की डिमांड की होगी तो वो पक्का एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन हाँ, एक बहुत अच्छा खासा चांस है कि रिसेंट बीते हुए एक हफ्ते में डब्ल्यू डब्ल्यू ने रिएक्शन देखा है फैंस का एंड वो रिएक्शन देख के मे बी मैच रिजेक्ट भी किया जा सकता है। I hope ये मैच रिजेक्ट करे brock lesnar, लेकिन ऐसा मानना बहुत अजीब सी चीज़ है कि brock lesnar आए एंड उसके बाद मैच चैलेंज रिजेक्ट करें। चैलेंज अगर रिजेक्ट भी करेंगे तो वो रेसलमेनिया के लिए रिजेक्ट करेंगे, लेकिन मैच तो वो कम्पीट करेंगे ही रॉ में, क्योंकि लेसनर अगर चैलेंज से पीछे हट जाएंगे तो लेसनर की खुद में बेइज्जती हो जाएगी। तो मैच अगर होगा अभी तो शायद रेसलमेनिया में ना हो, I hope ऐसा हो। बाकी आपके क्या थॉट्स है, कि आप लोग रेसलमेनिया में देखना चाहते हो, कमेंट करके बताओ। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे वीडियो को, चैनल को। चलिए वीडियो को, सॉरी चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।